Different states of water. अब हम वाटर के डिफरेंट स्टेट्स के बारे में पढ़ेंगे। In nature water exist in three states. अब जो नेचर में है यानी कि हमारा जो पानी है वो तीन स्टेट्स में पाया जाता है, जैसे कि it could be in the form of liquid, example rain, river, sea, solid, ice, snow, hail और गैस, एग्जाम्पल वाटर वेपर और स्टीम। अब जो ये तीन स्टेट्स है वो कौन कौन सी है? सबसे पहले आता है लिक्विड, जैसे कि हमारा रेन हो गया, रिवर हो गया या लेक में हो गया या सी में हो गया। नेक्स्ट आता है हमारा सॉलिड, जैसे कि आइस, बर्फ़ होती है, स्नो, हेल एंड गैस, और गैस में जैसे कि वाटर वेपर या steam. You can heat water over a stove to convert it into vapour. अब हम एक पतीले के अंदर या एक किसी यूटेंसिल के अंदर पानी लें और उसको हम गैस के ऊपर रख के उसको हीट करें तो क्या होगा, उसमें से थोड़ी देर बाद आप देखोगे कि हीट सॉरी वेपर निकलने लगेगा, यानी कि उसमें से पहले तो स्टीम निकलेगी फिर वो वेपर बन जाएगा। What happens if you leave water in an uncovered vessel on a summer afternoon outside your house. और अगर क्या होगा कि अगर आप किसी दिन दोपहर को एक वेसल के अंदर पानी को, एक वेसल के अंदर पानी को रख के उसे अनकवर्ड ऐसे ही बाहर घर के बाहर रख दें तो क्या देखेंगे हम उसमें? After a few hours you will find that the level of water in the vessel has decrease. तो हम क्या देखेंगे कि जो उस वेसल के अंदर यानी कि उस जो वो जो बर्तन रखा था उसके अंदर पानी का जो लेवल है कम हो गया है, यानी कि हमने जितना पानी रखा था उसमें से थोड़ा कम हो चुका है। This is because a lot of water, sorry a lot of it would have escaped into the atmosphere. अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उसमें से जो काफ़ी सारा पानी था वो हमारा एटमॉस्फेयर में एस्केप हो गया, यानी कि उड़ गया in the form of water vapour. कैसे? वाटर वेपर की फॉर्म में। The process by which a liquid is converted into its vapour at a temperature below the boiling point is called evaporation. अब ऐसी प्रोसेस जिसके अंदर हम एक लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट करते हैं और एक पर, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे, लेकिन वो टेम्परेचर हमारा बॉइलिंग पॉइंट से कम होना चाहिए। बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है हमारा? यूजुअली 100 डिग्री सेल्सियस होता है पानी के लिए। तो अगर उससे कम होगा तो उसमें क्या होगा, जो हमारा लिक्विड है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं evaporation. What about the reverse process? अब इसकी रिवर्स प्रोसेस क्या होगी, यानी कि इसका उल्टा हो जाए, जैसे अभी तो लिक्विड से वेपर बन रहा है, अगर वेपर से लिक्विड बने तो the process by which the vapour of a substance is converted into its liquid form is called condensation. अब वो प्रोसेस सॉरी प्रोसेस जिसके थ्रू हमारा जो वेपर है वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए तो उसको हम बोलेंगे कंडेंसेशन।
Water vapour is also added into the air by the leaves of plant through the process of transpiration. अब जो वाटर वेपर है वो हमारा एटमॉस्फेयर के अंदर यानी कि एयर के अंदर और कौन-कौन ऐड करता है, जैसे कि जो हमारी लीव्स होती हैं, जो प्लांट की लीव्स होती हैं, किस प्रोसेस से? ट्रांसपीरेशन से। Evaporation and condensation of water take place on a very large scale on the surface of the earth and its atmosphere. अब जो इवेपोरेशन और कंडेंसेशन की जो प्रोसेस है पानी की, वो बहुत ही बड़े यानी कि बहुत बड़े स्केल के ऊपर कन्वर्ट की जा, सॉरी, की जाती है। These processes play a key role in the cloud formation and rain. और ये जो दोनों प्रोसेस है यानी कि इवेपोरेशन और कंडेंसेशन, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारा क्लाउड फॉर्मेशन में और रेन के लिए, क्योंकि हमने सबने हमको हमने ऑलमोस्ट सबने यही पढ़ा है कि जो भाप है उससे जाकर बादल बनता है। तो बेसिकली वही जो चीज़ है यानी कि कंडेंसेशन और इवेपोरेशन है वो हमारा हेल्प करता है क्लाउड फॉर्मेशन में और रेन में।